उट को जहरीले साब क्यों खिलाए जाते हैं कभी कभी उट को जोर जबजास्ती जहरीले साब क्यों खिलाए जाते हैं लेकिन आखिर एक उट के साथ ऐसा क्यों किया जाता है चलिए बताते हैं लेकिन उसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें असल में दोस्तों इस दुनिया में जुनोटिक पेरासाइट्स नाम की एक ऐसी बीमारी होती है जो जैसे ही किसी भी उट को लगती है वो खाना पीना सब छोड़ देती है अमेजिन बातिया है कि इस बीमारी में उट बिना कुछ किये हर दिन सूरज की तरफ ही देखता रहता है लेकिन इस कंडिशन में किसी भी कैमिल को जहरीला साप खिला दिया जाए तो उस साप के जहर से उट को एक और बीमारी हो जाती है जिसको हेमोरेगिक डीसिज के नाम से जाना जाता है इस डीसिज का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट यह है कि यह उट को काफी हद तक भूख और प्यास लगाना शुरू कर देती है जिसकी वज़े से वो पूरी तरह घबरा जाते हैं और वो बहुत बड़ी मात्रा में खाना और पानी पीना शुरू कर देते हैं और जैसे ही साप के जहर को कैमिल के रिम्यूल सिस्टम के द्वारा डि एक्टिवेट कर दिया जाता है तो वह उट जो मरने के इंतजार में बैठा होता है वो दुबारा से एंजेट होकर जी उठता है यही कारा है कि उट को जहरीले साब खिलाए जाते हैं एक्ट इंडिया को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद